Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT टेली प्राइम के आज के सथ्याए में आप जानेंगे गोडाउन की आवश्यक्ता क्यों होती है, टेली में उसे कैसे बनाते हैं, उसका उप्योग कैसे करते हैं, साथ ही जानेंगे गोडाउन की रिपोर्ट कैसे देखते हैं, हमारी इसके पहले वाली वीडियो स्टॉक से संबंधित थे, जिसमें हमने बताया था कि स्टॉक कैटेगरी क्या है और उसका उप्योग कैसे करते हैं, और ये वीडियो भी स्टॉक से ही संबंधित है, इसमें हम गोडाउन के बारे में बताएंगे, जब किसी कमपनी का व्यापार बड़ा और फैला हुआ होता है, तो वो कमपनी बहुत ज्यादा क्वांटिटी में माल को खरीती है और बेशती है, और इस कारण से उसे माल का स्टॉक भी ज्यादा रखना होता है, माल का स्टॉक रखने के लिए उसे अलग-अलग गोडाउन की ज़रूरत होती है, अब सवाल उठता है कि किस go down में कब, कौनसा, कितना माल आया और किस go down से कब, कौनसा माल, कितना गया और अब किस go down में कौनसा माल, कितना बचा है अब ये जानकारी कैसे प्राप्थ हो इसी लिए Tally में प्रत्य go down का हिसाब अलग-अलग maintain किया जाता है यहां हम आपको एक महतुपुन बात बता दें कि कई टैली सॉफ्ट वेयर में यह option go down के स्थान पर location के नाम से मिलता है वास्तों में यह दोनों एक ही हैं आप चाहें तो location का नाम बदल कर go down कर सकते हैं यह कैसे कर सकते हैं? यह हम आपको इस वीडियो के end में बताएंगे चले आगे बढ़ते हैं यहां हमने काम करने के लिए अपनी एक company open कर ली है इसमें हमारा electronic items का व्यापार है आप चाहें तो अपनी पहले से बनी किसी भी company में या नई company बना कर हम जो सिखा रहें वो काम कर सकते हैं अब हम gateway of tally पर हैं go down create करने के लिए हमें masters के अंतरगत create पर जाना होगा यहां inventory masters के अंतरगत go down option दिखाई पड़ रहा है हम go down पर जाकर enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही एक pop-up window आ रही है जिसमें लिखा है कि tally में पहले से ही इस company के लिए एक main location बनी हुई है क्या आप इस main location में परिवर्थन करना चाहते हैं या एक नया go down बनाना चाहते हैं यहां हमें आगे बढ़ने से पहले main location का अर्थ समझना होगा जब हम कोई व्यापार करते हैं तो prior हमारी एक दुकान होती है जहां हम ग्रहकों को तुरन दिलिवरी देने के लिए कुछ माल भी रखते हैं टैली का आशय इसी तरह के स्थान से है आप चाहें तो इसे main location के नाम से ही रहने दें और चाहें तो कोई अन्य नाम भी दे सकते हैं में लोकेशन का नाम बदलने के लिए अल्टर एक्जिस्टिंग पर माउस से क्लिक करें या ए प्रेस करें और अपनी जरूरत अनुसार दूसरा नाम दें हम इसका नाम बदल कर वेर हाउस वन कर रहे हैं अब इस स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लेते हैं अभी हमने में लोकेशन का नाम बदल कर वेर हाउस वन कर लिया है अब हम कुछ गोडाउन्स बना लेते हैं यह देखिए अभी हम मास्टर क्रियेशन स्क्रीन पर हैं यहां से गोडाउन पर जाना होगा जो की सिलेक्टेड है हम एंटर प्रेस कर रहे हैं देखिए फिर से उसी तरह का मैसेज आ रहा है जिसमें लिखा है कि आप वेर हाउस वन में अल्टरेशन करना चाहते हैं यह एक नएा गोडाउन बनाना चाहते हैं यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें कि इस तरह का मैसेज तभी तक आता है जब तक आपकी company में एक ही location बनी हुई होती है और जब आप एक से ज्यादा locations यानि godowns बना लेते हैं तो फिर इस तरह का message नहीं आता है हम नया godown बनाना चाहते हैं उसके लिए हमें create new पर mouse से click करना होगा या c press करना होगा देखे ऐसा करते ही godown creation screen आ गई है यहां आप godown का जो भी नाम देना चाहते हैं वो type करें हम type कर रहे हैं warehouse 2 और enterprise कर रहे हैं यह list of godowns आ रही है जिसमें हमें under में select करने के लिए दो options दिखाई पड़ रहे हैं आए पहले इन्हें समझ लेते हैं यदि हम warehouse 1 select करते हैं तो जो नया godown बनेगा वो पहले से बने warehouse 1 यानी main location के अंतरगत होगा जैसे कि हमारा एक godown हमारी दुकान के बिलकुल पास है और हम दुकान के साथ ही उसका निरंतर उप्योग करते हैं तो उसे हम warehouse 1 के अंतरगत बना सकते हैं ऐसा करने से हम उस godown की अकेले और warehouse 1 के साथ stock report देख सकेंगे पर यदि हम इस godown का पूरा हिसाब किताब अलग से रखना चाहते हैं तो हमें primary select करना होगा अंडर में हम primary select कर रहे हैं अब इस screen को accept कर लेते हैं इसी तरह हम एक और godown warehouse 3 के नाम से अंडर में primary select करके बना लेते हैं इस तरह से हमारे पास कुल तीन इस्थान हो गए हैं या कह सकते हैं कि तीन godowns हो गए हैं warehouse 1, warehouse 2 और warehouse 3 जहांपर हम माल रखेंगे आईए हम इन godowns की report देख लेते हैं उसके लिए हमें reports की अंतरगत display more reports में जाना होगा उसके लिए D press करें अब यहां inventory books के लिए I press करें अब godowns के लिए G press करें देखें list of godowns आ रही है यदि आप सभी godowns की report एक साथ देखनाः चाहते हैं तो primary select करें और किसी एक godowns की report देखना चाहते हैं तो उसका नाम select करें हम primary select कर रहे हैं देखें यहां पर एक दिक्कत आ रही है, हमने primary select किया था जिसे सभी go-downs की report देख सकें, पर यहां सिर्फ warehouse 1 ही दिखाई पड़ रहा है, इसका कारण यह है कि जिस go-down में stock नहीं होता है, उसकी report नहीं आती है, हम इस report को detail में देखने के लिए alter और F5 प्रेस कर रहे हैं, अब आप देख सकते हैं, warehouse 1 की detailed report आ रही है, एक बात ध्यान रखें, जब हम tally में go-down बनाते हैं, तो हमारे पास पहले से, जो भी mall stock होगा, वो अपने आप tally ने, जो main location पहले से बना कर दी थी, जिसका आपने चाहे कोई भी नाम दिया हो, उसमें आ जाता है, यानि जो main location पहले से बना कर दी थी, उसमें दिखाई पड़ता है, जासा कि आप यहां भी देख रहे हैं, हमारा जो भी stock पहले से था, वो main location यानि warehouse 1 में दिखाई पड़ रहा है, आईए अब हम purchase की एक entry कर लेते हैं, हमने अशोक ट्रेडर्स की बिल नंबर 265, dated 1 नवंबर 20 से, Sony TV 20 इंच वा 15 नग, 40,000 रुपए प्रती नग से उधार खरीदे, इन दोनों तरह के 15-15 TV में से हमने अपनी तीनों location यानि go-downs पर 5-5 TV रख दिये हैं, तो आईए अब इस transaction को record कर लेते हैं, हम अपने report को बंद किये बगेर ये transaction record करना चाहते हैं, इसलिए go to पर जाकर mouse से क्लिक कर रहे ह अब create voucher पर जाकर enter press कर रहे हैं, अब purchase voucher के लिए F9 press कर रहे हैं, purchase voucher में entry करना हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं stock item का नाम select करते ही stock item allocation screen आ रही है, और इसमें उपर की और उस item का नाम दिखाई पड़ रहा है जो हमने select किया था, अब हम space bar press करके go down select करेंगे, देखिए यहां हमारे सब भी go downs के नाम आ रहे हैं, अब select किये गए go down में जितनी quantity रख रहे हैं वो type करेंगे, quantity टाइप करने के बाद हमें rate डालना होंगे, अब enter press करते हुए आगे बढ़ें और इसी तरह जिस go down में जो भी quantity रख रहे हैं वो डालते हुए आगे बढ़ें, हम वापस name of item पर आ गए हैं, यहां दूसरी item का नाम select करें और अभी बताई हुई प्रक्रिया को दोराएं, अब हम इस screen को accept कर लेते हैं, चलिए अब हम एक cell के entry कर लेते हैं, उसके लिए F8 प्रेस करें, हमने 1 नमंबर 2020 को बालाजी ट्रेडर्स को 20 इंच वाले सोनी टीवी 5 नग 25,000 रुपे प्रतिनग से उधार पेची, और यह पूरा माल हमने उसे वेर हाउस वन जो की हमारी मेन लोकेशन है वहां से दिया, तो आईए इस transaction को record कर लेते हैं, सेल्स वाउचर में एंट्री करना हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं, स्टॉक आईटम का नाम सेलेक करते ही स्टॉक आईटम अलोकेशन स्क्रीन आ रही है, और इसमें उपर की और उस आईटम का नाम दिखाई पड़ रहा है जो हमने सिलेक किया था, हम स्पेस बार प्रेस कर रहे हैं, देखिए यहां हमारे सब भी गोडाउन के नाम आ रहे हैं, साथ ही किस गोडाउन में कितना स्टॉक है यह दिखाई पड़ रहा है, हम वो गोडाउन सिलेक करेंगे जहां से हम अपने कस्टमर को माल दे रहे हैं, यहां क्वांटिटी टाइप करें, क्वांटिटी टाइप करने के बाद हमें रेट डालना होंगे, अब एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें और इस स्क्रीन को एकसेप्ट कर लें, हम एसकेप की प्रेस करके वापस रिपोर्ट पर चलते हैं, यहां पर हम आपको एक बात बता दें कि यदि आपकी कोई रिपोर्ट पहले से उपन है और आप कोई भी ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ट करते हैं, जैसे अभी हमने पर्चेस और सेल की एंटरी की, तो वे आटोम के नाम के साथ माल की डिटेल्स भी यहां दिखाई पढ़ने लगी है, यहां हम सभी गोडाउंस की पूरी डिटेल देखना चाहते हैं, इसलिए F12 प्रेस करके कुछ कॉन्फिगरेशन करना होगा, यहां शो ओपनिंग बलेंस, शो गुट्स, इनवर्ड्स और शो गुट्स आउटवर्ट्स, तीनों को यस करें, अब यहां एक्स्पैंड और लेवल्स इन डिटेल फॉर्मिट को यस करके इस स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लें, यहां पर आप देख सकते हैं सभी गोडाउंस की विस्वरत रिपोर्ट आ रही है, यहां आप जो रिपोर्ट देख रहे हैं, इनके बारे में हम आपको अपनी वीडियो नंबर 40 & 41 में बता चुके हैं, ध्यान रखें यह रिपोर्ट वर्ष के प्रारंब से लेकर आपने जो आखरी ट्रांसेक्शन रिकॉर्ड किया होगा वहां तक की है, हम F4 प्रेस करके वेर हाउस वन सेलेक कर रहे हैं, ऐसा कर यह सोनी टीवी 20 चस की रिपोर्ट आ रही है, इसमें अभी नवंबर माह सेलेक्टेड है और हम इसी माह की रिपोर्ट देखना चाहते हैं, इसलिए हम एंटर प्रेस कर रहे हैं, देखिए ऐसा करते ही हमने जो आइटम और गोडाउन सेलेक्श किया था उसकी नवंबर माह क भी डिटेल्स आ रही हैं, और इसमें सपष्ट दिखाई पड़ रहा है कि वेयर हाउस वन में नवंबर माह की शिरुवात में हमारा उपनिंग बेलेंस कितना था, हमने जो माल खरिद कर रखा था, वो कितना था, जो माल बेचा वो कितना था, और अब अन्त में हमारे पास क का कारण यह है कि हमने खरीदे तो 15 हैं पर वेर हाउस वन पर पांच ही रखी थे हम इस पर्चेस वाउचर की डिटेल देखना चाहते हैं यह अल्रेडी सेलेक्टेड है हम एंटर प्रेस कर रहे हैं तेखिए यहां खरीद 15 की ही दिखाई दे रही है अब हम वापस पीछे चलत हैं यदि आप इसी स्क्रीन से किसी और आइटम और गोडाउन की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करें यहां बैक स्पेस प्रेस करें अब दूसरे आइटम का नाम सेलेक्ट करें अब यहां से दूसरा गोडाउन सेलेक्ट करें और एंटर प्रेस करते हुए आप वन 720 हैं या किसी गुडाउन को अन्य गुडाउन के अंदर गत ले जाना चाहते हैं तो वह कैसे बदल सकते हैं आएए देखते हैं अभी आफ गेटवे औफ टैली पर है औल्टर के लिए फ्रेश करें यहां गुडाउन पर जाकर एंट्र प्रेस करें, लिस्ट अफ गोडाउंस आ रही है, जिस गोडाउं में आप चेंजिस करना चाहते हैं उस पर जाकर एंटर प्रेस करें, देखे ऐसा करते ही गोडाउं ऑल्टरेशन स्क्रीन आ रही है, इसमें यदि आप नाम चेंज करना चाहते हैं तो वो यहां से कर सकते हैं, और यदि अंडर में चेंजिस करना चाहते हैं, तो लिस्ट अफ गोडाउंस में से वो सिलेक कर सकते हैं, यहां हमें कोई चेंजिस नहीं करना है, यह तो हमने सिर्फ आपको समझाने के लिए किया था, यदि आप टैली में कुछ काम कर रहे हैं और उसे बंद किये बगैर पर जाएं, देखिए यहां कॉमन रिपोर्ट के अंतरगत गोडाउं समरी ओप्शन दिखाई पड़ रहा है, आप इसकी साहता ले सकते हैं, आई अब देखते हैं कि यदि आपके टैली में गोडाउं की जगह लोकेशन ओप्शन आ रहा है तो आप उसे कैसे बदल सकते हैं उसके लिए गेटवे ओफ टैली के स्क्रीन पर टॉप मेन्यू बार में हेल्प आप्शन में जाना होगा, हेल्प के लिए या तो यहां माउस से क्लिक करें या एफ़वन की प्रेस करें ऐसा करते ही एक छोटा सा मेन्यू ओपन होगा, इसमें सेटिंग्स पर जाकर एंटर प्रेस करें अब कंट्री पर जाकर एंटर प्रेस करें या फिर सी प्रेस करें ऐसा करते ही कंट्री सेटिंग्स की विंडो ओपन हो जाएगी यहां हमें List of Configurations में दूसरे option Use Accounting Terminology of जिसके आगे International लिखा हुआ है, उसे बदल कर India या Sark करना होगा, उसके लिए उस option पर जाएं, अब एंटर प्रेस करें, देखिए India और Sark आ गया है, अब इस screen को accept कर लें, आए अब देखते हैं कि location का नाम बदल कर go down हुआ है या नहीं, यह आप देख सकते हैं नाम बदल गया है। इस वीडियो में आपने जाना कि टैली में go down क्या है, टैली में उन्हें कैसे बनाते हैं और उनका उप्योग कैसे करते हैं। इसके बाद वाली वीडियो में आप जानेंगे कि एक go down से दूसरे go down में माल कैसे transfer करते हैं। आज के झाल